एक बार की बात है, लिली नाम की एक छोटी लड़की थी जो बहुत दयालु और उदार थी। वह हमेशा दूसरों की मदद करती थी और अपनी चीजें साझा करने के लिए हमेशा तैयार रहती थी। एक दिन लिली की माँ ने उसे एक विशेष उपहार दिया, एक सुंदर सोने का हार। लिली अपने उपहार से बहुत खुश थी और वह इसे हर दिन पहनती थी। एक दिन लिली स्कूल से घर जा रही थी जब एक चोर ने उसे रोका। चोर ने लिली का हार मांगा और लिली डर गई। वह अपना हार नहीं छोड़ना चाहती थी, लेकिन वह आहत भी नहीं होना चाहती थी। इसलिए उसने चोर को हार दे दिया। चोर भाग गया और लिली दुखी और क्रोधित महसूस करती रही। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कोई उससे चोरी क्यों करेगा, खासकर तब जब वह उनके प्रति इतनी दयालु रही हो। लेकिन फिर लिली को एहसास हुआ कि उसने एक मूल्यवान सबक सीखा है। उसने सीखा कि अपने सामान के प्रति सावधान रहना और अपने परिवेश के प्रति सचेत रहना महत्वपूर्ण है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसने सीखा कि दयालु होना हमेशा बेहतर होता है, उन लोगों के प्रति भी जो शायद इसके लायक नहीं है। अगले दिन लिली की माँ उसे एक नया हार खरीदने के लिए दुकान पर ले गई। लिली ने एक खूबसूरत चांदी का हार चुना और वह इससे बहुत खुश थी। वह इसे हर दिन पहनती थी और जो सबक उसने सीखा था उसे वह हमेशा याद रखती थी। एक दिन लिली पार्क में खेल रही थी तभी उसका हार खो गया। उसने उसे हर जगह खोजा, लेकिन वह नहीं मिली। लिली बहुत दुखी थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। लिली की माँ ने हार ढूँढने में उसकी मदद की, लेकिन उन्हें वह कहीं नहीं मिला। लिली उम्मीद खोने लगी थी, लेकिन फिर उसे वह सबक याद आया जो उसने सीखा था। उसने निर्णय लिया कि वह जिस किसी से भी मिले उसके प्रति दयालु होगी और उनसे पूछेगी कि क्या उन्होंने उसका हार देखा है। लिली ने कई दिनों तक अपने हार की खोज की और उसने हर किसी से पूछा कि क्या उन्होंने इसे देखा है। आखिरकार एक दिन एक छोटे लड़के को वह हार मिला और वह उसे वापस लिली के पास ले आया। लिली अपना हार वापस पाकर बहुत खुश हुई और उसने दयालु होने के लिए छोटे लड़के को धन्यवाद दिया। लिली ने सीखा कि दयालुता का उपहार किसी भी भौतिक संपत्ति से अधिक मूल्यवान है। उसने यह भी सीखा कि दयालुता संक्रामक हो सकती है और यह दुनिया को एक बेहतर जगह बना सकती है। लिली हर किसी के प्रति दयालु बनी रही और उसने जो सबक सीखा था उसे वह हमेशा याद रखती थी। उसने सीखा कि दयालुता सबसे अच्छा उपहार है जो आप किसी को दे सकते हैं और यह दुनिया में बदलाव ला सकती है।
लिली ने एक लंबा और खुशहाल जीवन जिया और दयालुता के उपहार के बारे में जो सबक उसने सीखा था उसे वह हमेशा याद रखती थी। उन्होंने अपने बच्चों और पोते-पोतियों को दयालुता के महत्व के बारे में सिखाया और उन्होंने अपने बच्चों और पोते-पोतियों को सिखाया। और इस प्रकार दयालुता का उपहार पीढ़ी दर पीढ़ी पारित होता गया और दुनिया एक बेहतर जगह बन गई।